सभी भाइयों को राम राम, नमस्कार। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो लेके आए हैं हरियाणा से, जिला है फतेहाबाद। फतेहाबाद पशु मंडी की ये वीडियो आपके लिए लेके आए हैं। ये मंडी हर संडे को लगती है, महीने में चार बार मंडी का जो लगने का टाइम है। अगर आपने पशुओं की खरीद बेच करनी है तो आप संडे को आकर पशुओं की खरीद बेच कर सकते हैं। लोकेशन बता दें आपको, फतेहाबाद से जो रतिया रोड है, इस रोड के बिल्कुल नज़दीक ये मंडी लगती है। फतेहाबाद से तकरीबन पाँच या छः किलोमीटर की दूरी पर है और रतिया यहाँ से सोलह या सत्रह किलोमीटर की दूरी पर है। पता करेंगे मंडी का जो मोल भाव है वो कैसा है। वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें। वीडियो अच्छी लगे लाइक करके चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करते हैं। दोस्तों सामने जो सर आपको भैंस चला के दिखा रहे हैं, प्रेग्नेंट भैंस है, हाइट लेंथ काफ़ी ज़बरदस्त है, अडर की जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी शानदार है, पीठ पुट्ठा सींगों की क्वालिटी सब बढ़िया है। जानकारी सर से पता करेंगे रेट के बारे में, दूध के बारे में। क्वालिटी आप चेक करें, क्वालिटी में किसी भी तरह की कोई कमी नहीं है। नमस्कार जी, सर नाम बता दो अपना,
नमस्कार भाई साहब, मेरा नाम सुरेंद्र कुमार, श्री जयलाराम, गांव बेडाना, रायका,
कौन से ज़िले में आ गए?
फतेहाबाद जिले में जी।
हरियाणा से ही हो?
हाँ जी, हरियाणा से गांव बेडाना जी, रायका।
हाँ, तो सर खरीद बेच करते हो या घर की भैंस है?
खरीद बेच करते हैं जी,
अच्छा, घर पे कितने पशु रखते हो?
घर पे दस पशु है जी इस टाइम।
हर टाइम मिल जाते हैं?
हर टाइम मिलते हैं जी, गाय भी रखते हैं जी।
सर भैंसे भैंसे रखते हो या गाय भी रखते हो? गाय और भैंसे दोनों ही रखते हो?
हाँ जी।
सर अपना फ़ोन नंबर बता दो।
फोन नंबर है जी निन्यानवे नौ सौ सोलह इकतालीस आठ सौ छियासी।
हाँ, तो सर जैसे किसी ने पशु खरीदने हो आपसे कांटेक्ट कर सकता है।
बिल्कुल कर सकता है जी।
ये जो आपने भैंस चला के दिखाई है कौन से ब्यांत में है?
ये दूसरी बार भी आएगी जी।
कितना टाइम बाकी है?
इसके जी चार दिन बाकी हैं अभी।
चार दिन बाकी है।
हाँ जी।
तो सर पहले ब्यांत में कितना था दूध?
इसके जी चौदह लीटर था जी पहले।
पहले ब्यांत में चौदह लीटर था।
हाँ जी।
अच्छा सर, इस बार कितना निकाल देगी?
इस बार सत्रह लीटर के करीब अंदाजा है जी हमारा।
निकाल देगी?
हाँ बिल्कुल जी।
सर मोल बता दो, जेन्युइन मोल।
मोल इसका एक लाख सत्तर हज़ार रुपये।
फिक्स है या मौके पे मान सम्मान कर दोगे?
नहीं, मौके से मान सम्मान हो जाएगा जी।
एक ही भैंस लेके आए थे?
नहीं जी, भैंसे चार हैं इस टाइम, अभी चल रहा है सौदा जी।
कोई बिकी है अभी क्या? अभी चल रहे हैं?
हाँ जी।
ओके सर, धन्यवाद। तो दोस्तों सर का खरीद बेच का काम है, सर ने सारी डिटेल बता दी है। किसी भाई ने अगर पशु खरीदने हो या बेचने हो तो आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। बेवजह सर के पास फ़ोन ना करें, पशु खरीदने हो तभी आप इनसे कांटेक्ट करें। भैंस का जो रेट सर ने बताया है उसका आप अनुमान लगा सकते हैं। भैंस में किसी भी तरह की कोई कमी नहीं है। इधर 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 दोस्तों सामने जो भाई आपको भैंस चला के दिखा रहे हैं, काफ़ी शानदार क्वालिटी है, हाइट लेंथ बढ़िया है, सींगों की जो क्वालिटी है वो भी बढ़िया है, अडर का जो साइज़ है काफ़ी शानदार है। बाकी इन्फॉर्मेशन भाई से पता करेंगे कौन से ब्यांत में है भैंस, दूध का क्या रिकॉर्ड है और भाई इसका मोल क्या मांग रहे हैं। बंद।
क्या हाल है भाई साहब?
बढ़िया भाई साहब।
भाई नाम बता दो अपना।
विनोद कुमार है जी, चार वाला, सिरसा डिस्ट्रिक्ट है जी।
गांव कौन सा है, कौन से ज़िले में है? हरियाणा से हो।
हाँ जी, हरियाणा से।
तो भाई खरीद बेच करते हो या घर की भैंस है?
नहीं, खरीद बेच करते हैं,
खरीद बेच करते हो। कितने पशु रखते हो घर पे?
दो चार रहती है।
हर टाइम मिल जाते हैं भाई।
हाँ जी, अच्छी झोटियों के शौकीन है जी।
भैंसे भैंसे रख, अच्छा अच्छा, बढ़िया क्वालिटी की रखते हो।
हाँ जी, बढ़िया जी।
तो भाई गाय भी रखते हो या भैंसे भैंसे?
नहीं, अच्छी झोटियाँ रखते हैं बस।
अच्छी जोटियाँ। तो भाई फ़ोन नंबर बता दो अपना।
निन्यानवे नौ सौ पच्चीस बारह दो सौ पैंतीस।
हाँ अच्छा, जैसे भाई किसी ने पशु खरीदने हो आपसे कांटेक्ट कर सकता है।
हाँ जी हाँ जी।
ये जो झोटी आपने चला के दिखाई है कौन से ब्यांत में है?
सेकंड ब्यांत में जी।
सेकंड ब्यांत में भी आई है। कितना टाइम हो गया भाई?
नहीं, हफ्ता रह रही है जी।
कच्ची है अभी?
हाँ जी, सात आठ दिन कच्ची है।
अच्छा, सात आठ दिन कच्ची है अभी
हाँ जी, फर्स्ट टाइम मैंने तेरह लीटर दूध दिया जी।
पहले ब्यांत में।
हाँ जी,
तो भाई इसका मोल क्या मांग रहे हो?
एक चालीस है जी।
फिक्स है या कम ज़्यादा कर लोगे
इनको थोड़ा बहुत मान सम्मान हो जाए।
मौके पे?
हाँ जी।
एक ही लेके आए थे?
नहीं जी, एक, एक और गाय भी है।
दो लेके आए थे?
हाँ जी, दो लेके।
ओके भाई। दोस्तों भाई ने झोटी की डिटेल बता दी है। भाई का खरीद बेच का काम है। दो चार पशु भाई बता रहे थे अपने घर पे रखते हैं। टॉप क्वालिटी के अगर आपने पशु खरीदने हो तो आप भाई से कॉन्टैक्ट। सिरसा स्टेट हरियाणा। भाई ने झोटी की डिटेल बता दी है। झोटी ब्याने वाली है, काफ़ी साफ सुथरी झोटी है। रेट भी भाई ने बता दिया है। मौके पे मान सम्मान हो जाएगा जब झोटी का सौदा होगा। बाकी आप अपने हिसाब से इसका अनुमान लगा सकते हैं। दोस्तों सामने जो भाई आपको झोटी चला के दिखा रहे हैं, हाइट लेंथ काफ़ी है, अडर का जो साइज है वो भी बढ़िया है। इन्फॉर्मेशन भाई से पता करेंगे कौन से ब्यांत में झोटी है, दूध का क्या रिकॉर्ड है, भाई इसका मोल क्या मांग रहे हैं। साफ सुथरा पशुधन है, बाकी आप अपने हिसाब से इसका अनुमान लगा सकते हैं। क्या हाल है भाई साहब?
बढ़िया।
भाई नाम बता दो अपना।
मोहित सिंह।
गांव कौन सा है?
मंडी आदमपुर हिसार।
आदमपुर, जिला हरियाणा से हो भाई।
हाँ जी, खरीद बेच करते हैं।
तो भाई खरीद बेच करते हो या घर के पशु हैं? खरीद बेच करते हो। कितने पशु रखते हो घर पे?
सात आठ पशु रखते हैं।
हर टाइम मिल जाते हैं।
हाँ जी, हर टाइम गाय भी रखते हैं।
गाय भी रखते हो? भैंस भैंस गाय भी मिल जाती है। भाई फोन नंबर?
फोन नंबर तिरासी नौ सौ अठासी बीस आठ सौ इकतीस।
हाँ अच्छा भाई, किसी ने अगर पशु खरीदने हो आपसे कांटेक्ट कर सकता है।
हाँ जी, कर सकता है जी।
तो भाई ये झोटी चला के दिखाइए, कौन से ब्यांत में है ये?
ये फर्स्ट टाइमर है जी, अभी तो सात आठ दिन हुए भाई।
कितना टाइम हो गया भाई को? सात आठ दिन हो गए। बच्चा क्या नीचे?
बच्चा नीचे कट्टी है, अभी दूध चौदह लीटर तैयार है।
कट्टी है। अभी दूध कितना है, कितना निकाल देगी?
दूध इतना ही निकालेगी, चौदह पंद्रह बस। हाँ जी, तैयार आ गया।
चौदह पंद्रह किलो है। अच्छा, तो भाई मोल
मोल तो अभी एक लाख पच्चीस हज़ार।
फिक्स है या मौके पे कम कर लोगे?
नहीं जी, फिक्स है,
फिक्स है एक पच्चीस। तो भाई एक ही झोटी लेके आए थे और भी है?
एक ही लेके आए थे।
एक ही लेके आए थे। तो भाई कैसा है मंडी का माहौल?
मंडी का माहौल जी अभी तो थोड़ा ठंडा है।
ठंडा है क्योंकि अभी ग्राहक बाहर से नहीं आ रहे हैं ना।
हाँ जी हाँ जी।
वैसे तो मेरे ख्याल से फसलों का जो सीजन चल रहा है इस कारण नहीं आ रहे हैं। नहीं?
हाँ जी हाँ जी, अभी फसलों का सीजन चला हुआ है ना, इस कारण से मंडी में ग्राहक भी कम है।
अच्छा। अच्छा अच्छा, हाँ, अपना जो डेयरी फार्म है क्या नाम से है?
हाँ जी, भैंसों का ब्यावत भी कम है जी। हाँ जी, सिंवर डेयरी फार्म मंडी आदमपुर।
सिंवर डेयरी फार्म से है।
हाँ जी, यूट्यूब चैनल भी है सिंवर डेयरी फार्म के नाम से।
अच्छा, आपका यूट्यूब चैनल भी है।
हाँ जी।
तो दोस्तों भाई का यूट्यूब चैनल भी है, आप भाई को चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और भाई को सपोर्ट भी ज़रूर करें। और भाई का डेयरी फार्म है, खरीद बेच का काम करते हैं भाई। तो किसी भाई ने अगर पशु खरीदने हो तो आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। भाई मंडी आदमपुर से है, जिला हिसार है, स्टेट हरियाणा है। दोस्तों सामने जो भाई आपको भैंस चला के दिखा रहे हैं, क्वालिटी आप चेक करें, काफ़ी साफ सुथरा पशुधन है, हाइट लेंथ बढ़िया है, अडर की जो क्वालिटी है वो भी बढ़िया है। जानकारी भाई से पता करेंगे दूध के बारे में, रेट के बारे में, दूध का क्या रिकॉर्ड है और भाई इसका मोल क्या मांग रहे हैं। भाई भाई नाम बता दो अपना, गांव कौन सा है?
बढ़िया जी। उस्मान असार जी।
हिसार से हो भाई। तो भाई खरीद बेच करते हो या घर की भैंस है?
खरीद बेच करते हैं।
खरीद बेच करते हो। कितने पशु रखते हो घर पे?
दस भैंस रहती है।
हर टाइम मिल जाती है।
हाँ,
भाई गाय भी रखते हो या भैंस भैंस रखते हो?
गाय भी रखते हैं।
गाय भी रखते हो। फोन नंबर बता दो भाई अपना।
छियानवे नब्बे तिहत्तर अठासी छप्पन।
हाँ, एक बार और बता दो भाई।
छियानवे नब्बे तिहत्तर अठासी छप्पन।
ये जो भैंस आपने चला के दिखाई है, ब्याने वाली है?
ब्याने वाली दस दिन दे रहे।
दस दिन बाकी है। कौन से ब्यांत में?
दूसरे
दूसरे ब्यांत में ब्याएगी। पहले ब्यांत में दूध कितना था?
सोलह किलो।
सोलह किलो था। तो भाई मोल क्या मांग रहे हो?
दो लाख पचपन हजार।
दो लाख ज़्यादा नहीं मांग रहे, पीछे ढाई लाख मांग रहे हो, ज़्यादा नहीं मांग रहे।
हाँ, कम हो जाके जब देने वाली बात होगी।
जब सौदा होगा कम हो जाएंगे।
हाँ।
ओके भाई, धन्यवाद। तो दोस्तों भाई ने डिटेल बता दी है, मेरे हिसाब से भाई ने रेट ज़्यादा मांगा है। बाकी भाई ने ये भी बताया है कि मौके पे जब सौदा होगा तो रेट कम हो जाएंगे। बाकी आप अपने हिसाब से क्वालिटी का जो अनुमान है वो लगा सकते हैं। भाई का खरीद बेच का काम है, फ़ोन नंबर भाई ने बता दिया है। अगर किसी भाई ने पशुओं की खरीद बेच करनी हो तो आप इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
तो है कितने कितने मिलेगा?